स्टूडेंट्स क्लास 11 आज हम हमारे चैप्टर 7 का अध्यन करेंगे जो कि है कणों के निकाय और घूरुनिंगती सिस्टम अब पार्टिकल्स एंड रोटीशनल मोशन अनांतरिय गती क्या होती है देखिए कि यदि कोई एक बॉडी है जिसको हम द्रड पिंड कहते हैं रिजिड बॉडी कहते हैं ये पूरा चैप्टर रिजिड बॉडी डाइनमिक्स कहलाता है rigid body वो जिसमें जो जितनी कड होते हैं अंदर जितनी कड होते हैं उनकी दूरी नहीं बदलती उनके आयतन और आकार में परिवर्तन नहीं होता हम सामाइने रूप से गुरुन गती का अध्यन करने के लिए जितनी ठोस वस्तु में हैं उन सब को दूरी में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है और उनके कड़ों की इस्तिती में उनके कड़ों के बीच की दूरी में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है तो आप ये देखिए जब ये बोडी ये द्रड़ पिंड मूव करता है तो यदि वो एक सरल देखा में चल रहा है तो ये पहले इसकी इस्तिती है थोड़ी देर के ब वो कहलाती है इस्थान अंतरी गती तो जब कोई द्रड पिंड इस तरह से गती करता है कि उसके सभी कणों के विस्थापन और बेग एक समान होते हैं डिस्प्लेस्मेंट और वेलोसिटी एक समान हो तो ऐसी गती को हम क्या कहते हैं इस्थान अंतरी गती कहते हैं जैसे रेल के डिब्बे की गती, बस या ट्रक की गती, इस गती में पिंड के सभी कंड समानतर पत्थ बनाते हैं, यह जो अंदर के बीच की दूरी है, यह जो रास्ता बनेगा, यह पैरलल बनेगा, तो इसको हम कहते हैं टांसलेटरी मोशन या इस्थाना अंतरी गती, बेसिक लाइन में जब कोई चीज मूव करती है गती करती तो उसको सरल रिखा में गती कहते हैं जब एक वृत्ताकार रास्ते का निर्मान करती है तब उसको हम वृत्ती कहते हैं सर्कुलर मुशन कहते हैं यह पहले आप पढ़ चुके हैं घुर्णन गती क्या है अपने घरों में आस चौक होता है उस पर ये बरतन बनाता है तो ये चौक घूमता है तो ये एक अक्ष के परिता घूमता है ये घूर्णन गती है और बहुत सारे उधारण है लट्टू जो होता है उसको आप घूमाते हैं जमीन पर तो वो अंदर से जाने वाले एक अक्ष की तरफ घूमता है मे गूम जाती है तो अक्षपर भी घूमती है और सूरी के चारों तरफ भी घूमती है सूरी के चारों तरफ जो घूमना है वो वरती गती है और अपने ही अक्षपर अंदर से जाने वाले अक्षपर घूमना है वो घूरुनन गती है यह जो पवन चक्कियां है यह घूमती है य जब आप किसी बोतल के धकन को खोलते हैं, तो आप दो बराबर और विपरीद बल लगाते हैं, जिससे उसका धकन खोल जाता है, आपका पेन आप रिफिल डालने के लिए खोलते हैं, तो उंगली और अंगूठे से आप बल योगम का निर्बान करते हैं, एक बल आप एक दिशा में लगाते हैं, दूसरा अंगूठे से दूसरी दिशा में लगाते हैं, फल जरूर वो घूमने लगती है, अक्ष के परिता घूमने लगती है, जिससे वो आपका पेन खोल जाता है, और आप उसकी रिफिल को चेंज कर लेते हैं, तो जब किसी द्रड़ पिंड पर बल या बल यूग में लगाने पर वे स्वयम में से होकर जाने वाले अक्ष के परिता घूमने लगती है, तो इसकी इस गती को घूरनी गती कहते हैं, और जिस एक्सिस के अबाउट वो रोटेशन करती है, उसको हम घूरन अक्ष कहते हैं, अभी आपने उधारन देखे, ये एक लट्टू है, इस परिंग टॉप है, ये इसका एक्सेस है, ये इसके चारों तरफ घूमता है, चाहे वो पंखा हो, सीलिंग फैन हो, या टेबिल फैन हो, तो ये घूमती हैं पंखुडियां, ये सब घूरन गती हैं, जिसको हम देख चुके हैं, तो घूरन गती आप सम अंखे की ब्लेडों की गती, प्रत्वी की अपनी अक्ष पर घूरन करना, सीडी प्लियर जो होता है, उसमें सीडी जो घूमती है, वो घूरन गती है, घिर्मियों की गती, पानी हम को ये से निकालते हैं, जो घिर्मी होती है, चक्र होता है, उसकी गती क्या कहलाती है, घू गुरुनंगती का उधारन है अब गुरुनंगती में कुछ की पॉइंट्स आपको नोट करने हैं कुछ important facts आपको जो गुरुनंगती को समझने में आपकी मदद करेंगे सबसे पहली बाद तो यह देखिए कि यह जो रिजिट बाडी है यह जो दृड़ पिंड है यह घूम र रही है तो इसके अंदर बहुत सारे कंड हैं तो यह जो कंड हैं यह घूरुनंगती में बृति महर्मन करते हैं इन सारे व्रतों का केंद्र उन्हें यह इसका एकसिस है इसके जानों तरफ ये body move कर रही है, पहली बात, दूसरी बात, कौणिय वेग omega, omega जो की वरत्य गती में हमने पढ़ा, v is equal to r omega, जो की relation भी था, रिक्य वेग और कौणिय वेग में संबंद, घूरन गती या वरत्य गती जब आप पढ़ते हैं, तो सारी चीज़े कौणिय एंगुलर फॉर्म में होती हैं, वहाँ ये analogy है, वहाँ आप रेखिय वेग पढ़ते हैं, यहाँ आप कौणिय वेग पढ़ते हैं, वहाँ आप रेखिय तौरन पढ़ते हैं, यहाँ आप कौणिय तौरन अलफा पढ़ते हैं, वहाँ आप रेखिय संबेग पढ़ते हैं, पी, यहाँ आप कौड़िये सम्वेग पढ़ते हैं तो ये सारी चीजें आपको इस पूरे चैप्टर में पढ़ने को मिलेंगे तो कौड़िये वेग ओमेगा समान होना यानि केंदर पर ये जो कड़ कौड बनाते हैं ये बराबर कौड होगा ये कड़ जब मूव करेगा तो माली जब यहां आएगा तो दूसरा कड़ मूव करेगा तो यहां आएगा तो इसका प्रती सेकंड केंदर पर बनने वाला कौड समान होता है कौड ये वेग ओमेगा समान होता है गूरन अक्ष के लंबवत तल में गती करता है, ये गूरन अक्ष है इसके अंदर से जाने वाला, तो ये जो कण हैं, इसके परपेंडिकुलर हैं, इसके लंबवत हैं, 90 डिग्री का कौण बनता है, तो लंबवत तल में ये गती करते हैं, वरत्ती गती करते हैं, और यदि कण घूलन अक्ष पर जितने काण होते हैं उनका रेखी वेग 0 होता है वो अक्ष परिस्थित हैं इसलिए उनका प्रती सेकंड जो विस्थापन है वो 0 होगा इसलिए रेखी वेग क्या होता है 0 होता है और पाचवी बात जो आपको ध्यान रखती है rotational motion 2D और 3D हो सकती है दिविमी है या तिर्विमी है XY axis में और XY और Z तीनों axis में उसके जो elements है उसके जो अभीवी इकन है या वस्तू है वो गती कर सकती है तो इसलिए वो दिविमी या तिर्विमी है हम आगे चलते हैं टार्क की बात करेंगे moment of force जिसको इंगलिश में कहते हैं बल आगून तो बल के कारण जो प्रभाव पैदा होता है उसको हम बल आगून कहते हैं ये आप जानते हैं क्या है इसको हम screw driver कहते हैं इसको पैंचकस कहते हैं पैंचकस से आप screw को खोलते हैं दूसरी चीज़ आप देखिए ये एक दर्वाजा है आप सोचिएगा कि इस पैंचकस का जो handle है वो बड़ा बनाया जाता है आप बड़े पैंचकस से किसी screw को खोलेंगे तो आपको खोलने में बहुत आसानी होती है और छोटे पैंचकस से आप खोलेंगे जिसका size बहुत छोटा हो तो आपको ज़्यदा force लगाना पड़ेगा इसी तरह से यदि आप दर्वाजे के कौने पर बल लगाकर दर्वाजे को खोलते हैं या दर्वाजे को लगाते हैं तो आपको कम बल लगाना पड़ता है यदि आप यहां बल लगाएंगे तो इसको खोलना और लगाना मुश्किल होगा तो सवाल ये कि ऐसा क्यों है इस से हम अमारी बल आगून के concept को समझेंगे जब आप बल अक्षे के पास लगाते हैं आपको बल ज़्यादा लगाना पड़ता है यानि जब दूर लगाएंगे तो इस बल का प्रभाव ज़्यादा होता है तो इसका मतलब है दरवाजा एक द्रड़ पिंड है जो कबजे के परिता घूरन कर सकता है तो मैंने की जैसे बताया कि इसके सिरे पर आप जब फोर्स लगाते हैं तो इसको आसानी से गुमाएं जा सकता है लेकिन इस कबजे के पास से आप बल लगाएंगे तो इसको गुमाना कठिन है तो इसका मतलब यह हुआ कि घूरन गती कराने के लिए बल के परिमान के अत्रिक्त यह भी महत पूर्ण है कि बल कहां लगाया जा रहा है तो इस घूरन गती में इस बल के समतुल्य जो राशी है उसका नाम है बल आगूर्ण बल आगूर्ण का मतलब क्या होता है यदि कोई बल पिंड के अक्ष के पास लग रहा है यह बात हमने अभी समझ ली तो इसका प्रभाव अक्ष के पास लग रहा है तो प्रभाव कम होता है यहां बल लग रहा है तो एफेक्ट कम होगा और दूर बल लगा रहा है तो इसका प्रभाव अधिक होता है बल के इस प्रभाव को ही हम क्या कहते हैं बल आगून किसी अक्ष के परिता बल आगून बल के परिमान और घूरन अक्ष से बल की क्रिया रेखा की लंवर दूरी के गुड़नफल के बराबर होता है इस पूरी बात को हम आगे समझेंगे पहले इस definition को इस परिभासा को आप नोट करें बल आगून क्या है बल का प्रभाव बल के द्वारा घूरनन में जो प्रभाव होता है उसको कहते हैं बल आगून इसकी माप करने के लिए इसकी definition ये है किसी अक्ष के परिता बल आगून बल के परिमान और घूरनन अक्ष से बल की क्रिया रेखा की लंवर दूरी के गुड़नफल के बराब फोर्स को ये जो हमारा स्कूरू ड्राइवर है ये चितर में आपको दिख रहा है तो फोर्स को आप ऊपर लगा रहे हैं तो ऊपर लगाने से ये इस अक्ष के परिता घूमने लगेगा तो यहाँ पर लगाएंगे तो टार्क उत्पन होगा इस बल का प्रभाव ये होगा क इस screw को खोलने के लिए ये तार्क उत्पन करेगा, तो तार्क ऐसा इस तरफ, anti-clockwise होगा आप नीचे घुमाएंगे तो nut कसने लगेगा तो ये force आपने इस कौने में लगाया जिससे इस screw खोल गया, यदि आप force यहां लगाएंगे तो इसको आपको प्रभाव कम उत्पन होगा, इस तार्क कम उत्पन होगा, अक्चे से पास होगा, बल की क्रिया रेखा ये कहलाती ही क्रिया रेखा, ये जो दूरी है, लमवत दूरी बल की क्रिया रेखा है, और बल और क्रिया रेखा के बीच का जो तो गुड़नफल होता है वो टार्गुदपन करता है उसको हम कहते हैं बल आघूर तो यह हमने पढ़ा इसकी डेफिनिशन अब देखिएगा इसका फार्मूला कैसे निकलेगा इस डेफिनिशन से फार्मूला क्या आया बल आघूर बराबर बल गुड़ित बल की क्रिया इसको पीछे की तरफ बढ़ाएं और इस अक्षे से एक लंब डालें तो ये ओन इसका क्या होगा परपेंडिकुलर होगा तो इस क्रिया रेखा पर ये इसकी क्रिया रेखा है ये जो आपको लाइन दिख रही है डॉटेड लाइन जिसको इस बल के वेक्टर को पीछे की है हमने लंब डाला हुआ है तो इसको हम टाउ से शो करते हैं हम अभी केवल परिमान की बात कर रहा है इसकेलर की बात कर रहा है ये वेक्टर क्वांटिटी है तो वेक्टर का फार्मूला हम अभी निकालेंगे तो इस फार्मूले से इस डेफिनिशन से फार्मूला क्या बन सबसे पहले इसका unit निकाल लें तो बल का unit क्या होता है ऐसा unit Newton और दूरी का क्या होता है meter तो Newton into meter विमी सुत्र निकालेंगी तो बल का विमी सुत्र आपको पता है MLT-2 F is equal to MA A का LT-2 M और M का capital M into meter का L तो L2 आ जाएगा ML2 T-2 ये dimensional formula क्या हुआ टार्क का हुआ देखिए अब इसका vector form हम करते हैं ये एक derivation है देखिए माल लीजे कोई pin y और y dash axis के परिता घुर्णन गती करता है ये इसका बिंदू P है जिस पर vector F force लगाया गया है बिंदू O के सापे इस P का जो position vector होगा इस्तिती सदिश होगा इसको हमने origin ले लिया मूल बिंदू ले लिया तो इस्तिती सदिश O P क्या हो गया हमने माल लिया vector R है तो बल F की क्रिया रेखा पर O N लंब डालें ये लंब डाला हमने अभी हमने चर्चा की थी तो यह अक्षिक से बल की क्रिया रेखा की लंब डूरी होगी ये जो O N है दूरी तो हम F में किसका गुणा करेंगे O N का तो टाउ is equals to क्या आएगा F into O N अब यदि बल vector F और position vector R के बीच का कौण फाई हो ये दिखिए कौण फाई दिख रहा है ये ही कौण यहाँ बनेगा ये पूरी क्रिया रेखा है ये force का direction है और ये क्रिया रेखा है ये इसका position vector है और इनके बीच का कौण क्या है फाई तो इस triangle को देखिए O P N इस triangle को आप देख रहे हैं यदि हमें sin theta निकालना है तो हम क्या करते हैं लंब बटे कर्ण कौण के सामने की भुजा लंब होती है हम इस कौण को consider कर रहे हैं हमने लंब भी यही डाला है तो कौण के सामने की भुजा क्या होगी लंब होगी तो sin phi इ याने O N बटे O P तो हम इसको लिख सकते हैं cross multiplication करके O N equals to O P sin phi अब O P का परिमाण क्या है R है तो हम O N को लिख सकते हैं R sin phi तो यहाँ जो equation है हमारा जो definition से आया उसमें हम लिख सकते हैं F into R sin phi O N की value हम यहाँ पर रख देंगे O N की value हमने रखी यह हमने triangle से निकाला और O N की value क आई R sin phi equation 2 हो गया equation first हो गया हमने first equation में O N की value रखी तो F into R sin phi आ गया हम इसको लिख सकते हैं R F sin phi इसको आपको R को पहले लिखना है ठीक है R F sin phi अब आप जानते हैं दो तरह के product होते हैं एक dot product और एक cross product एक अधिश गुडणफल और एक सदिश गुडणफल A cross vector V उन सदिशों के परिमानों और उनके बीच के sin theta के गुडणफल के बराबर होता है और unit vector N आता है ये cross product कहलाता है सदिश में दो तरह के गुडणफल होते हैं एक dot product होता है और एक cross product होता है तो ये होता है A B sin theta ये इसका formula है इसी chapter में आपने पढ़ा है और पहले भी तक आप vector को नहीं समझेंगे गडित को नहीं समझेंगे आप physics को अच्छी तरह से नहीं समझ पाएंगे ये हमारा formula होता है vector A cross vector B equals to A B sin theta A B इन vector के परिमान है और theta इन दोनों vector के बीच का कौण है तो मतलब ये हुआ यदि कोई quantity इस रूप में लिखी है तो हम उसको vector A cross vector B ल लिखा है तो हम इसको लिख सकते हैं vector tau equals to vector R cross vector F इसका मतलब ये हुआ कि किसी अक्ष के परिदा किसी पिंड का बल आघोर्न उसकी इस्तिती सदिश और बल के सदिश गुड़नफल के बराबर होता है आप scalar form में लिखेंगे तो F into R लिख सकते हैं कोई दिक्त नहीं है लेकिन vector form में लिखेंगे तो आपको R cross F ही लिखना पड़ेगा क्योंकि वो क्रम निवे नियम का फालन नहीं करता अब हम बात करते हैं दूसरी quantity की कौड़ी ये समवेग जिस तरह से रेखिये समवेग आपने linear motion में पढ़ा रेखिये गती में पढ़ा रेखिये समवेग क्या होता ह किसी भी कंड की द्रविमान और वीग का गुड़न फल उसको हम P शेशू करते हैं vector P equals to M vector B, scalar form में P is equal to MV, द्रविमान और वीग का गुड़न फल समवेग कहलाता है लेकिन जैसे कि मैंने बात की कि घूरन गती के पूरे chapter में आपको कौड़ी ये पढ़ना है, कौड़ी ये चीज़ों को आपने पढ़ना है, तो जिसतर से रेखिय समवेग वहां होता है, घूरन गती में इसी के समतुल्य रासी को हम कहते हैं कौड़ी ये समवेग क्या होता है, इस रेखिय समवेग का घूरन अक्ष के सापेक्ष आगूर्ण, इस रेखिय समवेग P का घूरन वो कौड़िये सम्वेक कहलाता है ये भी vector quantity है इसको vector else शो करते है आघूर्ण शब्द जब भी आता है position vector r का गुणा होता है हम लंबवद दूरी r का गुणा करते है बल आघूर्ण तो बल में हमने किसका गुणा करा लंबवद दूरी बल की क्रिया रेखा से अक्ष की लंबवद दूरी r का यानि लंबवद दूरी r का गुणा होता है आघूर्ण जब भी आए तो यहां किसका आघूर्ण रेखिये सम्वेक का आघूर्ण तो किसका गुणा होगा? r का गुणा होगा तो रेखिये सम्वेक गुरित घुरन अक्ष से कड़ की लमवद दूरी कॉड़ी ये समवेग की सूत्र क्या हुगा मैंने आपको बताया इसको нोट कर लीज़े आघूर नी याने आपको कड़ की लमवद दूरी का गुणा करना है गुरन अक्ष से तो रेकिये समवेग में यदि हम लमवत दूरी का गुणा कर देते हैं, तो कोड़ी ये समभी आ जाता है, इसकेलर फॉर्म की बात हो रही है, केवल परिवान की बात हो रही है, तो L वराबर आएगा P into R, जब इसका वेक्टर फॉर्म आएगा, तो वेक्टर R यहां आ जाएगा, क्यों R और वेक्टर R में फर्क है, वेक्टर जब लग जाता है, तो परिवान के शाथ साथ, दिशा भी इसमें बतानी पड़ती है, तो जब डिरेक्शन का कॉंसेप्ट आ जाता है, तो P into R, आप वेक्टर P into वेक्टर R नहीं लिख सकते हैं, वेक्टर R into Cross Rector P आपको लिखना पड़ेगा, वो कैसे हम आगे आपको बताएंगे, सबसे पहले इसके हमने Definition समझ ली, इसको नोट कर लीजेगा, घूर्णन गती में किसी कड के रेखिये सम्वेग का आघून, किसी कड के रेखिये सम्वेग का आघून, यहां मैं आएगा, घूर्णन फार्मूला हुगा, यूनिट P का क्या होता है, MV होता है, तो M कलोग्राम, V का मीटर पर सेकंड, और R का दूरी का मीटर, तो यह हो जाएगा, कलोग्राम, मीटर स्क्वेर पर सेकंड, सेकंड को आप उपर ले जा सकते हैं, सेकंड माइनस 1, सेकंड के उपर माइनस वावर आ अब हम कौड़ी ये संबेग का वेक्टर फॉर्म निकालते हैं, हमने अभी पढ़ा कौड़ी ये संबेग वराबर रेखिये संबेग गुडित घूरन अक्षिसे कड़ की लंबवत दूरी, तो माल लीजिए कि ये M द्रब्यमान का एक कड़ है P, मूल विंदू O के साथ इसका नाम P है और इसका रेखिये संबेग इसमाल P है, द्रब्यमान इसमाल M है, तो अक्षिस O के about इस कड़ का कौडिये संबेग परिभासा से क्या निकलेगा, रेखिये संबेग गुडित घूरन अक्षिसे कड़ की लंबवत दूरी, इसको हमने बढ़ाया, इसको बढ़ाया और इसको बढ़ाया और इसको लंब डाला, जैसे के बल आगून के डेरिवेशन में हमने किया था तो लंबवद दूरी क्या आएगी O N आएगी तो L is equal to क्या लिख सकते हम P into O N P हो गया रिखिए समवेक का परिमान और O N हो गई इसकी लंबवद दूरी अब ये ट्राइंगल फिर से दिखिए वही कवही O P N O P N में आप यदि O N को निकालना चाहते हैं तो यदि वेक्टर R और इस वेक्टर P के बीच का कौण थीटा है तो साइन थीटा बराबर क्या होगा लंब O N बटिकर्ण O P ठीक उसी तरह से O N is equal to क्या आजाएगा O P साइन थीटा ये O P का हमने तिरिया गुणा कर दिया O P की वेल्यू कितनी है O P की वेल्यू का परिवान क्या है R है तो O N बराबर क्या आएगा R साइन थीटा कुल मिलाके जो लंबवत दूरी है उसका मान R साइन थीटा आता है चाहे आप बल आगून का शदिश रूप निकाल रहे हो चाहे आप कौड यह संबिक का निकाल रहे है यहां क्या आएगा R साइन थीटा तो हमारा जो एक्विशन है L इक्वल्स तू P इन्टू O N ट्राइंगिल से हमने साइन थीटा निकाला और O N निकाल लिया तो O N की वेल्यू जब हमें इसमें रखी तो यह आगया P इन्टू R साइन थीटा इसको हम R P साइन थीटा लिख सकते है R P साइन थीटा यह वही वेक्टर हो गया यह सदिश गुडनफल हो गया किसका वेक्टर R और वेक्टर P का वेक्टर A क्रॉस वेक्टर P B इक्वल्स टू होता है AB sin theta unit vector N unit vector दिशाद बताता है उसका परिमान एक होता है तो यह formula है तो R P sin theta को हम क्या लिख सकते हैं vector form है vector L equals to vector R cross vector P यह कोड़िय सम्वेग का vector form है हम यह कह सकते हैं कि किसी कण का किसी पिंड का किसी अक्ष के परिता कोड़िय सम्वेग उसकी अक्ष से उसके इस्थिती सदिश और रेखिय सम्वेग के सदिश गुडनफल के बराबर होता है एक बात और आप इस P की value क्या जानते हैं रेखिय सम्वेग M V होता है तो इस P की जगे हम क्या रख सकते हैं M V तो यह आ गया vector R cross M vector V M क्या है scalar है M अदिस रासी है M को हम बाहर ले सकते हैं तो हम इसको इस तरह से भी लेख सकते हैं vector L equals to M vector R cross vector V यह formula V कोड़ी यह सम्वेग का है और यह formula V कोड़ी यह सम्वेग का है यह formula V कोड़ी यह सम्वेग का है ये दोनों अधिस form हैं केवल परिमान हैं और ये vector form है इसका ये इसमें दिशावी होती है जो कि हम screw rule से निकालते हैं कैसे निकालते हैं अब यदि आपको R cross P का direction निकाल ला हैं तो cross product का जू नियम है screw rule है या आप अपने हाथ को दाइने हाथ को इस दिशा में करल करिए यह R का direction है तो R से उंगलियों को आप यहां घुमाएंगे करल करेंगे तो अंगुठा बाहर की तरफ जाएगा अंगुठा कहा जाएगा? बाहर की तरफ जाएगा तो जिस दिशा में अंगूठा जाता है वहाँ vector L की direction होगी यह Z direction में होगा यह मेरी तरफ होगा इस वीडियो का आप देख रहे हैं तो इसका direction आपकी तरफ होगा लंबवत होगा इन दोनों सदिशों के लंबवत तल में दिशा होती है यह vector का नियम है उसमें यह बता आए जाता है direction को अब हम कौड़ी सम्वेग और बल आगूर में संबंध निकाल लेते हैं कौड़ी सम्वेग क्या हुआ vector L is equal to vector R cross vector P हमने T के साफिक्ष इस समय करन का अवकलन करना है दिखिए differentiation और integration दो बहुत important mathematics हैं जो physics में generally use होती है इनको आपको समझना पड़ेगा अवकलन को और समाकलन को जब हम दो राशियों के गुड़न फल का यदि किसी राशिय में दो फलन है उनका अवकलन करते हैं तो इसका एक formula होता है वो formula क्या होता है यदि दो राशिय हैं दो फलन है A और B और इनका अवकलन कर रहा है हम X के साथिक्श तो इसका सूत्र है पहला फलन गुड़ित दूसरे का अवकलन प्लस दूसरा फलन गुड़ित पहले का अवकलन यह A और B दो राशिय हैं तो पहले A को हम वैसे ही का वैसेoses लिख देंगे B का अवकलन करेंगे X के साफिक्स फिर B को प्लस करके B को लिख देंगे फिर A का अवकलन करेंगे तो यहाँ दो राजिया है vector R cross vector P तो हम क्या लिखेंगे A क्या है हमारा vector R है B क्या है vector P है तो हमने इस सूत्र में यह formula है उसका इसको note करिएगा A को हमने पहले लिख दिया vector R और D B by DX हम T के साफिक्ष कर रहे हैं तो D vector P by DT दूसरे में B को हमने आगे लिखना है B को वैसे ही लिख दिया vector DR by DT अब इन सब के मतलब हैं विजिक्स में इन सब के मतलब है यह परिवर्तन की दर है किसके परिवर्तन की दर है समवेग परिवर्तन की दर और आपने न्यूटन के दूसरे नियम में पढ़ा है किसी वस्तू के समवेग में परिवर्तन की दर उस पर आरोपित बल के बराबर होती है तो यह बल है DR बटे DT यह विस्थापन का अवकलन है T के सापेक्ष और विस्थापन का जब हम T के सापेक्ष अब कलं करते हैं तो वेग आता है रिखी वेग की परिवासा है उसका सूत्र लिखा हुआ है DR Vector upon dt विस्थापन बटे समय आप वेग पढ़ते हैं ना वेग वराबर विस्थापन बटे समय, चाल वराबर दूरी बटे समय, तो ये विस्थापन है, ये vector quantity है, और P क्या है, MV है, इन सब के मतलब है, ये दिखी, P क्या है, द्रब्यमान, गुडिद वेग, संबेग है, DR बटे dt क्या है, vector V है, ये सारी quantities हम equation first में रखेंगे, तो हम जब first में रखते हैं, तो vector R, ये dp by dt की जगे हमने क्या रख दिया, vector F, इस P की जगे हमने क्या रख दिया, M vector V, और इस vector V, ये DR बटे dt की जगे रख दिया, V, ता हमारे पास इस तरह का equation आ लिया, 2, अब दिखिए, vector V, cross vector V, equals to 0, जब दो सदिश समानांतर होते हैं, उनके बीच का count 0 होता है, तो उनका cross product 0 आता है, क्यों आता है, दिखिए, vector A, cross vector B, equals to 0, अब यदि दोनों के बीच का count 0 है, तो sin theta की जगे sin 0 आएगा, sin 0 क्या होता है, 0 होता है, 0 होता है, that's why vector V, cross vector V, equals to 0, यदि दो समानांतर सदिश हैं, समान सदिश हैं, एक ही दिशा में हैं, तो उनका vector product, उनका cross product क्या आता है, 0, that's why this quantity becomes 0, ये quantity क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, ता हमारे पास इस equation का form क्या हो जाएगा, vector R, cross vector F, ये quantity ये पूरी 0 हो गई, ता हमारे पास आगया, vector DL by DT equals to vector R into F, ये हमारे equation third आगया, अभी आपने पहला derivation किया है, vector R, cross vector F, ये क्या है, जानते हैं आप, ये हैं बल आगूर्न, इसको क्या कहते हैं, टाव, vector R, cross F, ये समीकरंट 3 और समीकरंट 4, याने हम इसकी जगे टाव लिख सकते हैं, तो ये आगया, vector DL by DT equals to टाव, ये है कौडिय सम्वेक और बल आगूर्न में सम्बंध, ये ठीक वैसा ही है, जैसा ही की रेखिये गती में आप ये देख रहे हैं, DP vector by DT बराबर F, ये ठीक ऐसा ही नियम है, जो न्यूटन का दुदी नियम आपने रीखिये गती में पड़ा है, ताव बल आगूर्न, DL by DT vector, DL by DT का मतलब, कौडिय सम्वेक में परिवर्तन की दर, जब आप ठीक है सापिक शमकलन कर रहे हैं, इसका मतलब है आप परिवर्तन की दर निकाल रहे हैं, आप DR by DT कर रहे हैं, ये विस्थापन की दर है, आप DP by DT कर रहे हैं, ये सम्वेक परिवर्तन की दर है, आप DL by DT कर रहे हैं, ये कौडिय सम्वेक में परिवर्तन की दर है,